हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ गुड़ और मुरमुरे से बनने वाले laddu, जो कि पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाते हैं और बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। तो सर्दियों में एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो यहाँ पे ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने मुरमुरे और गुड़ ले लिया है। तो गुड़ यहाँ पे मैंने आधी कटोरी लिया है, तो इसी कटोरी से हमें नापना है। आधा कटोरी गुड़ है यहाँ पे, तो इसी कटोरी से दो कटोरी भर के मैंने मुरमुरे ले लिए हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये रखे रखे थोड़े से सील जाते हैं, नमी आ जाती है। तो इसको सबसे पहले मैं थोड़ा सा रोस्ट कर लूँगी, जिससे ये एकदम बढ़िया से क्रिस्प क्रिस्पी और कुरकुरे बन जाए। तो अभी गैस के ऊपर मैंने एक पैन रख लिया है, इसमें डाल दिए हैं हमने मुरमुरे। तो इसको एक दो मिनट के लिए थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे, जिससे ये अच्छे से थोड़ा सा इसमें क्रिस्पीनेस आ जाए और बढ़िया से एकदम कुरकुरे बन जाए। तो अभी मैं इसको एक मिनट के लिए थोड़ा सा रोस्ट कर लूँगी। तो यहाँ पे देखिए हमने यहाँ पे इसको रोस्ट कर लिया है थोड़ी सी देर के लिए। अभी इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में और फिर से मैंने ये पैन रख दिया है गैस के ऊपर। इसमें मैंने गुड़ डाल दिया है। गुड़ को मैं यहाँ पे तोड़ के डाल रही हूँ, आप ऐसे भी डाल सकते हो, लेकिन ऐसे डालने से ये बहुत टाइम लगता है मेल्ट होने में, इसीलिए जल्दी जल्दी पक जाए गुड़ हमारा। तो इसके लिए मैंने ये तोड़ के डाला हुआ है। तो इसमें मैंने एक खाने वाला चम्मच पानी डाल दिया है। ज़्यादा पानी नहीं डालना जिससे हम खाना खाते हैं, बस वही एक चम्मच पानी डाल दिया। और थोड़ा सा इसमें मैंने आधा चम्मच घी डाल दिया है। घी डालना ऑप्शनल है, लेकिन घी डालते हैं तो इससे थोड़ी सी लड्डुओं के अंदर चमक आ जाती है, शाइनिंग आ जाती है। तो अभी इसको अच्छे से ये देखिए मेल्ट कर लेंगे हम, पका लेंगे। तो ये मोटे मोटे हैं जो अच्छे से चम्मच से चलाते हुए इसको मेल्ट कर लेना है। तोड़ के डालने से यही फ़ायदा होता है कि ये जल्दी से बन जाता है, बहुत जल्दी मेल्ट हो जाता है, वरना तो बहुत टाइम लगता है इसको। तो ये देखिए यहाँ पे गैस का फ्लेम हमें एकदम लो रखना है। गैस का फ्लेम हाई होगा तो ये जल जाएगा गुड़, तो इसीलिए धीरे धीरे इसको पकाना है। तो अभी इसके अंदर से झाग से बनने लगे हैं, देख सकते हो आप यहाँ पे कितने अच्छे से झाग बन चुके हैं। तो अभी एक कटोरी में मैंने पानी ले लिया है। अभी घी हमारा अच्छे से पका या नहीं पका, laddu बनने के लिए तैयार है या नहीं, तो थोड़ा सा ऐसे पानी में डाल के देख लेंगे। तो ये देखिए अच्छे से बंधने लगा है। तो बस थोड़ा सा कुछ सेकंड और इसको मैं पका लूँगी, आठ से दस सेकंड के लिए। तो ये देखिए बस यहाँ पे गुड़ हमारा तैयार है। इतना ही पकाना है हमें, इससे ज़्यादा नहीं। तो बस अभी इसमें हम डाल देंगे मुरमुरे जो हमने रोस्ट करके रखे हुए थे, और इसको मिक्स कर लूँगी मैं। गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल लो रखना है यहाँ पे, और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। अभी लोहड़ी और मकर संक्रांति आने वाली है, तो सभी लोग बाज़ार से ये laddu लेकर आते हैं। तो एक बार आप इनको घर पे ही बनाइए और एक बार बना के आप इसको महीनों तक खा सकते हो रख के। और बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं, तो कभी भी कुछ मीठा खाने का मन करे तो इन लड्डुओं को आप बना के रख सकते हो, स्टोर कर सकते हो। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अच्छे से ये देखिए मैंने इसको मिक्स कर लिया है बढ़िया करके।
और आप देख सकते हो कि इसको बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है और बहुत ज़्यादा चीज़ें भी नहीं लगती हैं। बस गुड़ और मुरमुरे से इसको हमने बना के तैयार किया है। तो अभी मैंने इसको मिक्स करने के बाद में सारा प्लेट में निकाल लिया है। तो अभी हम हाथ पे थोड़ा सा घी लगा लूँगी मैं यहाँ पे। आप घी लगा सकते हो या पानी लगा सकते हो। तो घी लगाने से laddu में बहुत अच्छी चमक आती है। तो मैंने हाथ पे घी लगा लिया है। और अभी ये देखिए गरम गरम कोई हमें इसको laddu की शेप देनी है, क्योंकि फिर ठंडा हो जाएगा तो ये laddu नहीं बन पाएंगे अगर बहुत ज़्यादा ठंडा हो गया तो। इसीलिए हल्के गरम गरम में ही बना के तैयार करना है। तो ये देखिए यहाँ पे laddu बन के हमारा तैयार है। तो एक laddu और मैं इस तरह से बना के दिखाती हूँ, एकदम इसको टाइट से ये देखिए laddu की शेप दे देनी है, बहुत ही इजीली बन जाते हैं। तो बस मैं इसी तरह से ये सारे laddu बना के रख लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितने बड़े से गोल गोल laddu बन के यहाँ पे तैयार है। तो सारे laddu यहाँ पे मैंने बना के रख लिए हैं, आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया से laddu हमारे बन के तैयार है। एक बार बनाइए और महीनों तक रख के खाइए। तो फ्रेंड्स अब बाज़ार से लाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, आप इन लड्डुओं को घर पे ही बना के तैयार कर सकते हो। मुझे उम्मीद है आपको रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें।